शानुम नाम के एक लड़के ने बक्री और गाएं पाली हुई थी वो बक्री और गाएं का दूद बेचता था बक्री बहुत चतुर थी और वो गाएं के साथ कुछ न कुछ चाला की दिखाती रहती थी गाएं बक्री से ज्यादा दूद देखी थी इसलिए बक्री गाएं से बहुत चिड़ती थी इस गाएं का कुछ नकुछ तो करना ही होगा जो ये मुझसे जादा दूद ना दे पाया एक दिन बकरी ने सोचा कर जब शामू हमें मैदान खास चराने ले जाएगा तब इस गाएं के साथ कुछ करना होगा सोचती हूँ क्या किया जाए तब ही गाएं कहती है बकरी तुम मुझसे चिड़ती क्यों हो मैं तो तुम्हें कुछ भी नहीं कहती हूँ देखो हम तोनों एक जैसे पशु है और भगवान ने हमें मनुश्य के काम आने के लिए बनाया है इसे लिए हमें अपने करम पर ध्यान देना चाहिए अपने करम को खराब नहीं करना चाहिए हाँ तुम से आदा मत बोलो मुझे सब पता है भगवान ने तुम्हें बड़ा बनाया है और मुझे चोटा हम समान कैसे हुए? बताओ और तुम इतना जादा दूद देती हो हर कोई तुम्हें प्यार करता है बड़की मैं कम दूद देती हूँ और कोई मुझे से प्यार नहीं करता अगले दिन शामूफ बकरी और गाए को मैदान में ले जाता है बक्री को मैदान में खास खाने के लिए छोड़ देता है और गाए को तालाव में नहाने के लिए ले जाता है यह देखकर बक्री और भी ज़ादा चिड़ जाती है हाँ, हे भगवान देखो, देखो जड़ा इस इंसान को हम पशों में कितना भेद भाव करते है अगले दिन दोबारा शामू गाए और बक्री को मैदान में ले जाता है बक्री को घास चड़ने के लिए छोड़ देता है और गाए को नहाने के लिए ले जाता है लेकिन जब गाए वापस लोटती है तो बक्री उससे कहती है हाँ हाँ वहीं दूर चली जाओ वहाँ बहुत हरी गास है अब इसे गास नहीं मिलेगी और ये फूकी रह जाएगी तो ये कल दूर कैसे दे पाएगी नहीं दे पाएगी हाँ गाएं को वहाँ कोई गास नहीं मिलती और गाएं फूकी रह जाती है फिर शामू उन्हीं खर ले आता है, पर गाएं तो गव माता है, उसने खिर भी अगले दिन दूर दिया यह देखकर बकरी हैरांग है गई और अपने किये पर बहुत शर्मिन्दा हुई शैतान चूहा और उसका खाना गोपाल दास अपनी पत्नी चंद्रा के साथ ग्राउंड फ्लोर वाली मकान में रहा करता था वे दोनों बहुत धार्मिक प्रविर्ती के थे और रोज पूजा पाठ किया करते थे लेकिन दोनों को मिठाई खाने का बहुत शोक था उनकी रसोई हमेशा मिठाईयों से भरी रहती थी गोपाल दास अपनी पत्नी चंद्रा के लिए तरह तरह की मिठाईया लेकर आया करता था लेकिन मोती चूर के लड़ू उनके पसंदीदा थे एक दिन चंद्रा ने गोपाल दास से कहा अजी सुनते हो मोती चूर के लड़ू खत्म हो गए हैं आज शाम को घर आते वक्त याद से ले आना अरे इतनी जल्दी कैसे खत्म हो गए चलो कोई बात नहीं मैं ले आऊंगा गोपालदास ये नहीं जानते थे कि उनके घर में एक छोट एसे बिल में दो चूहे रहते थे और वो दोनो रात के अंधेरे में उनकी रसोई में आकर मोती चूर के लड़ू खा जाया करते थे अरे चलो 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 दोस अंधेरा हो गया चलो चलो पाटी करते हैं हाँ हाँ चलो आध ही मोती चूर के लड़ू का दया डिपा है चलो चल कर खाते हैं दोनों चूहे रात के अंधिरे में रसोई घर में जाकर बड़े आराम से लड़ू खा जाते हैं और उधर गोपाल दास परिशान थे कि उनके मोती चूर के लड़ू इतनी जल्दी खत्म कैसे हो गए एक दिन अचानक रात को चंद्रा की नीन खुली उसने गोपाल दास से कहा अजी सुनते हो उठो ना उठो मुझे बहुत जोर से मोती चूर के लड़ू खाने की फूख लगी है जाओ ना रसोई घर से जाकर लड़ू ही ले आओ क्या कह रही हो तुम ये भी कोई समय है भला लड़ू खाने का पर चलो तुम्हारा दिल है तो मैं ले आता हूँ वे दोनों चूहे लड़ू की दावत कर रहे थे गोपाल दास को देखकर चूहे वहां से भाग जाते हैं गोपाल दास तुरंत अपनी पत्नी को बिलाकर लड़ू के चोरों के बारे में बताता है ये सुनकर चंद्रा कहती है अजी चूहे तो भगवान का रूप होते हैं उनके खाने के लिए पनी रख देते हैं तो वे लड़ू नहीं खाएंगे गोपाल वैसा ही करता है लेकिन वो देखकर हैरान हो जाता है कि चूहे पनी ना खाकर फिर से लड़ू खाने लगते हैं अब गोपाल दास और चंद्रा समझ चुके थे कि चूहों को लड़ू ही अच्छे लगते हैं अब वे चूहों के लिए अलग लड़ू का डबा लाने लगे चूहे यह देखकर बहुत खुश हो जाते हैं अरे वाँ आज तो हमारी दावत का अलगी इंतिजाम है चलो दोस्तों खूब दावत उड़ाते हैं कोफाल दास का धन्यवाद कहो घोड़ा और साहुकार एक बार की बात है एक साहुकार अपने घोड़े भूरा पर बैठकर शह जा रहा था रास्ते में घोड़े के मन में एक विचार आया ये मालिक मुझे दिल भर कहीं न कहीं खुमाते रहते हैं मैं ठक जाता हूं दिल करता है कहीं दूर भाग जाओं बाकी घोड़ों के साथ खेलूं दोड़ूं आज़ाद हो जाओं इतनी खूबसूरत दुनिया है कहीं जाकर आराम से दुनिया देखने के से लूं मगर मेरा साहू कर सेठ तो मुझे कहीं जाने ही नहीं देता हमेशा बांध कर रखता है पता नहीं मेरी ये छक कप पूरी होगी उधर मालिक को अपने घोड़े पर बहुत प्यार आता है और वो उसकी भूग की चिंता करने लगता है अरे अरे बहुत देड़ चल लिया ठक गया होगा है ना भूरा वो रास्ते में घोड़े को हरी हरी घास खाने के लिए खुला चोड़ जीता है देख देख कितनी बढ़ीया हरी हरी घास है तुझे भूक लगी होगी जा जा कर खा ले अब घोडा ये मौका पाकर वहाँ से भागने की सोँछने लगता है क्यों ना यहाँ से भाग जाऊं ये मौका बहुत अच्छा है मगर कैसे यहां से भागना बहुत मुश्किल है भूरा भागने की बहुत कुशिश करता है मगर वो भाग नहीं पाता दोनों आगे बढ़ जाते हैं मुझे भाग नहीं होगा ये मालिक तो मुझे पर सवार होकर यू घूमता ही रहेगा एक बार फिर भूरा के मन में फिर से खायाल आने लगते हैं कुछ तो करना होगा मगर क्या करू आगे चाते ही घूरे को एक रास्ता दिखाई देता है और वो सोचता है यहां से भाग जाता हूँ आगे चलकर घूरा डगमंगाने का नातक करने लगता है और मालिक उस पर से उतर जाता है अरे अरे क्या हुआ यह डगमंगा क्यों रहा है आराम से चल अब बारी है भागने की जैसे ही भूरा भागता है मालिक उसके पीछे भागने लगता है अरे भूरा भूरा आगे खाई है क्या कर रहा है रे तू अचानक तुझे हुआ क्या है भूरा नहीं सुनता उसका मालिक उसे बहुत रोपने की कोशिश करता है अरे भूरा रुक जा मेरी बात सुन भूरा आगे खाई में गिरने ही वाला था ये अचानक मालिक भाग कर उसकी पूच खुचता है और उसकी जान बचा लेता है तब ही पूरे को अपनी गलती का एसास हुआ ओहो मैं अपने मालिक के लिए कितना गलत सोचता हूँ ये तो मुझे बहुत प्यार करता है मुझे अब दुबारा ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए बेवा कूफ मोर एक जंगल में सोनू नाम का एक मोर रहा करता था वह बहुत ही सुन्दर तो ये अपनी सुन्दरटा पर बोहत घमन था लेकिन वू सुन्दर होने के साथ साथ बहुत बेवात फो फी था वो सिर्फ बेरी खाया करता था और अच्छे अच्छे ताजे-ताजे बेरों की तलाष में वो जंगल में काफी अंदर तक चला जाया करता था सोनु की इस आदत से उसके सभी घरवाले परेशान थे और उसे हमेशा समझाते थे एक दिन मोर की मा ने कहा पीटा सोनु तुम ये घने जंगल में मच जाया करो वहाँ शिकारी आते हैं तुम कभी भी उनके जाल में फस सकते हो बेटा मैं क्या करू मा यहाँ खाने को बेर ही नहीं है और मुझे बेर की तलाश में जंगल में ही जाना पड़ता है सोनु किसी की बात नहीं मानता और वो बेरों की तलाश में गने जंगल में चला जाता है वहाँ एक शिकारी ने अपना जाल फैला रखा था मोर को देखकर मैं शिकारी खुश हो जाता है अरे वाह आल तो मेरा भाग्य बहुत अच्छा है देखो कितना सुन्दर मोर खुद बखुद चल कर मेरे पास आ रहा है शिकारी ने सोनू मोर को देखते ही उसे पकड़ने के जाल भेका लेकिन सोनू उसके जाल में ना भसकर उसकी पकड़ से बच गया और उड़कर भागने लगा शिकारी भी उसके पीछे भागा अरे रुको अरे रुको रुको कहां भाग रहे हो तुझे तो मैं पकड़ ही लूँगा लेकिन सोनु तब तक भागता रहा जब तक शिकारी उसकी नजर से ओजलना हो गया लेकिन इस भागम भाग में सोनु को पता ही नहीं भी लगा कि वो जंगल के किस हिस्से में आ चुका है चलो अच्छा हुआ जान बची शिकारी तो अब दिखाई नहीं दे रहा अरे लेकिन मैं यहां कहा हूँ मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा सोनु धीरे धीरे उड़ता हुआ बहाँच अपने घर की ओड़ चला लेकिन रास्ते में खूप सारे बेरों की जानिया देखकर उसका मल नलचाने लगा अरे वाह इतने मीठे बेर चलो घर जाने से पहले खूप सारे बेर खा लेता हूँ बहुत भूग लगी है और सोनु निश्चित होकर बेर खाने लगा लेकिन वो यह नहीं जानता था कि हवा में उरता हुआ एक बास उस पर नजर रखके हुए था अरे बहुत इतना मोटा ताजा शिखार यह तो बेर खाने में मस्त है यही यही सई ही समय है इसे फकड़ कर खा देगा वेर खाते सोनु को पता ही नहीं चला कि कब बास उसके नस्दी का कर खड़ा हो गया इससे पहले कि सोनु कुछ समझ पाता बास ने उसे अपने पंजों में जकड़ा और उन में लगा चोड़ दो मुझे चोड़ दो मुझे चोड़ दो लेकिन बास ने उसकी एक ना सुनी और उसे मार कर खा गया इस तरहां सोनु को अपनी ना समझी और लालज की वजह से अपनी जान गवानी पड़ी